खालसा उस्कूल मोगा ने किया उस्कूल खोलने का स्वागत। अध्यापकों का कहना है कि बच्चों के साथ ही हमारा जीवन निर्भर करता है अगर बच्चे नहीं आते तो हमें काफी दिक्कत महसूस होती है चाहे पंजाब सरकार के दरा आनलाइन क्लासेस लगाई गई थी परन्तु फिल भी जब तक प्रक्टिकल क्लास में बच्चा हाज कि ना हो वह बात नहीं बनती वाइस प्रिंसिपल दविंदर जीत कौर ने बताए कि बच्चों को सैनिटाइजर थर्मल स्क्रेनिंग सोसल डिस्टेसिंग का और अलग-अलग बिठाने का उसकूल की तरफ से पूरा इंतजाम क्या गया है इस समय उसकूल का सारा स्टाफ अजीर था देखे मोगा से चरंजी सिंग की यह रिपोर्ट। सैनिटाइजर थे शोशल डिस्टेंसिंग जड़ा है गा वदिया तरीके दिनाल करवाया जा रहा है तो अदे आपका दोहरा एक वदिया संदेश दिता जा रहा है कि पंजाब सरकार दा एक बहुत वदिया अपराला है में अतनुकी लगदा है भी अगजाम दा टाइम स्कूल अपराला है गार फुर्फात जाब गाजे तरह है तो अदेश देश देश दोगे पच्चानों भी टाइम थोड़ा है अगजाम दी किस्तरा त्यारी करनों बच्चानों जी रेगूलर आजाना जाइधा है गा स्कूल पंजमी तो लेके जड़े प्लस तरू तक बच प्रबंद कीते गया है ते बच्चे अपने जड़े एक्जाम ने चंगी तरह देश सकते हैं ता एसी साधिना वाइस प्रेंसिपल पिंदरा खालसा सिनियर सकेंडरी स्कूल मोगा तो इनना वल्लों पूरे जड़े हैं गया हो प्रबंद कीते गया है मोस्ट वेलकम बच्चे अदा कीता जा रहा है कि सारे बच्चे जड़े करांदे बेच बैठे हैं पंजवी क्लास तो लेके प्लस टू क्लास तक रेगुलर क्लासा होना देगा स्टार्ट हो चुकी है शोशल डिस्टेंस दा सैनिटाइजर दा थर्मल स्कैनिंग दा प्रॉपर तरीके दिनाल त्यान रखे जा रहा है सरकार ने एक बार जड़ा है गाओ इहें उपराला करके बहुत द्यारति के जड़ा टाइम खराब हो रहा सीगा पड़ाई खराब हो रही सी ओसनों त्यान दे वेचरा के देवए वदिया उपराला कीता है कैमरामेन दविंदर कुमार दिनाल फास न्यूज इंडिया तो चार्णी सिंग मोगा